मिनटों में बनाएंगे आलू कटहल का ऐसा सब्जी कि इसके सामने नॉनवेज भी पड़ जाएगा फीका। बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही लाजवाब। तो चलिए प्रोसेस शुरू करते हैं, छोटे से video में शानदार सी रेसिपी बताते हैं। तो ये रहा कटहल 500 ग्राम, इसको हमने इस तरह से टुकड़े में काट लिया है, धो लिया है अच्छे से। ये देखिए छोटे छोटे पीसेस बना लिए हैं। और फिर ले लिए हैं 500 ग्राम आलू मीडियम साइज़ के, इसे भी छील के इस तरह के बड़े बड़े टुकड़े में काट लिए हैं, दो दो आधा करके धो लिए हैं हिसाब से। चार प्याज ले लिए हैं मीडियम साइज़, इसको भी छोटे छोटे टुकड़े में बारीक काट लिया है। यहाँ पे ले लिया है एक प्याज, तीन हरी मिर्च, एक लहसुन, एक पोट, एक इंच अदरक। इन सब में एक एक चम्मच डालेंगे जीरा और पीस लेंगे। तो इसको पीस के हमने इसका पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, इसको एक प्लेट में हम डाल लेते हैं। इसी मसाले में से एक चम्मच डालेंगे कटहल में, उसमें डालेंगे धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर आधा आधा चम्मच। फिर डालेंगे कॉर्नफ्लोर पाउडर दो चम्मच के करीब। आपके पास अगर कॉर्नफ्लोर पाउडर नहीं हो तो आप चावल का आटा भी यूज कर सकते हैं। फिर इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम यहाँ पीसे हुए मसाले में और मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे डालिए एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच छोटे चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हो गया मसाला तैयार। तो अब हमने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल लिया है गर्म होने के लिए। इसमें डालेंगे कटहल को और अच्छे से फ्राई करेंगे। एक बार में सारा कटहल डाल देंगे, आप चाहे तो दो बार में भी डाल के फ्राई कर सकते हैं। तो हमने सारे कटहल को डाल दिया है यहाँ पे। तो ये देखिए हो गया हमारा कटहल फ्राई। तो हम निकाल लेते हैं। उसी तेल में अब हम आलू को भी फ्राई करेंगे। तो आलू को भी हम मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि ये जो है पक जाए। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिए हैं। तो आलू भी हमारा फ्राई हो गया, निकाल लिए। कढ़ाई में और तेल डालेंगे और इसमें डालेंगे दो तेज पत्ते, एक लाल मिर्च और थोड़ा सा जीरा चटक जाएगा। तो हमने जो प्याज काट के रखा था उसको डाल लेंगे, अच्छे से सॉफ्ट होने देंगे। फिर इसमें पीसे हुए मसाले डाल देंगे। मसाले को अच्छे से भूनेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के बढ़िया से। फिर इसमें हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, फिर ढक देंगे। मसाले को ढक ढक के बढ़िया से पकाएंगे। फिर हम उसमें डाल देंगे अपना फ्राई किया हुआ आलू। आलू दो तीन मिनट तक भूनेंगे मसाले के साथ। फिर इसमें पानी डाल देंगे थोड़ा सा, आ, करीब एक से डेढ़ कप हमने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है। पानी हल्का सा उबाल आ जाए मसाले में तो हम इसमें डाल देंगे कटहल। तो दो से तीन मिनट हमें कटहल को ग्रेवी के साथ पकाना है। फिर इसमें एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला और हरा धनिया डाल देंगे। फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए हमारा झटपट से लाजवाब सब्जी बनकर तैयार है। इस सब्जी के साथ सामने जो है आपको नॉनवेज भी फीका लगेगा। बहुत ही लाजवाब सब्जी, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हुआ है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। हमारी video अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल में नए आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली रेसिपी में।